तो क्या संसद में एक बार फिर किसानों की एंट्री होने वाली है और क्या एक बार फिर संसद में किसानों का हल्ला बोल देखने को मिलेगा? खैर, वो बात अलग है कि किसानों को संसद के भीतर नहीं घुसने दिया जाता, लेकिन क्या राहुल गांधी किसानों को आमंत्रण दे चुके हैं संसद में आने के लिए? जी हां, बीते कुछ वक्त पहले अगर देखा जाए तो जिस तरीके से दिल्ली के अंदर किसानों ने उत्पात मचाया था, संसद भवन जाने की तैयारी थी, कोशिश थी, नाकामयाब होते हैं, लेकिन एक बार फिर से किसान कोशिश कर रहे थे संसद के अंदर आने की, लेकिन कड़ी सुरक्षा के बीच उन्हें रोक लिया जाता है और ऐसे में राहुल गांधी सीधे तौर पर नाराज हो जाते हैं कि देश का अन्नदाता जो देश के लिए, जो देश की जनता को तमाम वो अगर हम बात करें खाद्य आपूर्ति उपलब्ध कराते हैं, उनको अगर संसद में नहीं आने दिया जा रहा है तो क्या इसका मतलब ये कि वो किसान नहीं है? सीधे-सीधे शब्दों में राहुल गांधी ने ये कहा कि लगता है सुरक्षा कर्मियों को ऐसा लग रहा है कि ये किसान नहीं बल्कि कुछ और हैं, कुछ और से मतलब यहाँ पर आतंकवादी या अगर हम बात करें वो लोग जो संसद में हमला करना चाहते हैं। जी हाँ, अगर देखा जाए तो जिस तरीके से एक बार फिर किसान आंदोलन अपनी चरम सीमा पर आता नजर आ रहा है, तो इन सब के बीच में राकेश टिकैत के बयान भी लगातार आ रहे हैं। जी हाँ, खबरों की तरफ चलें तो बता दें कि राहुल गांधी ने संसद में बुलाए किसान, एंट्री नहीं मिल पा रही थी तो भड़क गए। पूरा मामला क्या है और किस तरीके से राहुल गांधी किसान आंदोलन को हवा देकर सरकार के खिलाफ इसे पूरी तरीके से मोड़ना चाह रहे हैं। ये सरकार वो सरकार है जो हाशिए पर खड़ी है, ये सरकार वो सरकार है जो बैसाखी पर चल रही है, क्योंकि एक तरफ नीतीश कुमार तो दूसरी तरफ चंद्रबाबू नायडू, इन दोनों का समर्थन मिला हुआ है, तब जाकर मोदी जी सत्ता पर विराजमान है। और अगर इनमें से किसी एक ने हाथ पीछे खींच लिया तो ये सरकार पांच साल तक नहीं चल पाएगी। तो क्या यही कोशिश विपक्ष की तरफ से की जा रही है? दरअसल खबर आती है कि लोकसभा में नेता विपक्ष राहुल ने कई किसान नेताओं को मिलने के लिए संसद में बुलाया। बुधवार को संसद भवन पहुंचे इन किसान नेताओं को एंट्री नहीं मिली तो राहुल गांधी भड़क गए। उन्होंने कहा कि हमने इन लोगों को मुलाकात के लिए बुलाया था, लेकिन ये लोग संसद में उन्हें आने नहीं दे रहे। ऐसा शायद इसलिए हो रहा है क्योंकि वे किसान हैं और उन्हें सरकार अंदर नहीं आने देना चाहती।
तो सीधे तौर पर यह राहुल गांधी की तरफ से प्रतिक्रिया, राहुल गांधी से सवाल जब मीडिया कर्मी पूछते हैं तो वो बात करते हैं। इसके साथ ही राहुल गांधी ने यह भी कहा कि जिस तरीके से काफी समय से अगर मैं बात करूं, देखिए एक बड़ी खबर यह है कि जो बजट पेश किया गया, ये बजट समझिए ये सीधे तौर पर सरकार को बचाने वाला बजट है, क्योंकि इस बजट में दो राज्य ऐसे हैं जिन पर फोकस किया जाता है, यह है बिहार और आंध्र प्रदेश। बाकी उन राज्यों का अगर मैं जिक्र कर लूं जहां पर भारतीय जनता पार्टी को बड़ा नुकसान हुआ, उन राज्यों को कोई राहत पैकेज नहीं दिया गया, ये सरकार की नाराजगी देखी जा रही है। और उन्हीं में सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश है, वही उत्तर प्रदेश जहां से होकर दिल्ली का रास्ता गुजरता है। जिस तरीके की उम्मीद उत्तर प्रदेश से थी, एकदम पूरी तरीके से तस्वीर उलट आती नजर आई और यही वजह रही कि उत्तर प्रदेश के अलावा हरियाणा, राजस्थान जैसे राज्यों पर फोकस नहीं किया गया। दरअसल जिस तरीके से देखा जा रहा है कि एक और जहां विपक्षी पार्टियों को पूरा समर्थन जनता की तरफ से मिल रहा है और हाल ही में अगर कई उपचुनावों की स्थितियों को देखा जाए तो जिस तरीके से इंडी गठबंधन बड़ा बनकर साबित हुआ है और दूसरी तरफ बीजेपी को एक के बाद एक झटके लगे हैं, ये जाहिर तौर पर देखा जा रहा है कि सरकार अब बहुत सोच समझकर कदम उठा रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं सरकार ये जानती है कि दो राज्यों को ज्यादा से ज्यादा विशेषता देना जरूरी है, क्योंकि इन्हीं दोनों राज्यों के सर्वे सर्वा जो हैं वो उनके साथ खड़े हुए हैं। वैसे अपने दर्शकों को बता दें, किसान नेता राकेश टिकैत जो काफी समय से एक्टिव हैं और रहते भी हैं और लगातार जब जब किसान आंदोलन हुआ तो वो फ्रंट पर नजर आए। तो क्या एक बार फिर राहुल गांधी के साथ राकेश टिकैत की एक बड़ी भूमिका देखने को मिल सकती है? क्या राकेश टिकैत के कंधे पर बंदूक रखकर चलाने की कोशिश की जा रही है? और अगर देश में फिर से किसान आंदोलन की चिंगारी उठ जाती है तो क्या ये मोदी जी के लिए बड़ी परेशानी खड़ी कर सकता है? और क्या दिल्ली की सत्ता डगमगाने लगेगी? क्योंकि जिस तरीके के हालात इस वक्त देखे जा रहे हैं वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। दिल्ली हो चाहे उत्तर प्रदेश हो या बिहार हो या फिर महाराष्ट्र हो, तमाम जगहों पर अगर बात करें तो बीजेपी के अंदर खाने हालात ठीक नहीं चल रहे, क्योंकि उत्तर प्रदेश से दिल्ली, दिल्ली से उत्तर प्रदेश नेताओं का आना जाना लगा हुआ है। वहीं दूसरी तरफ नीतीश कुमार ने अलग ही तीर छोड़ दिया है विशेष राज्य के दर्जे की मांग को लेकर। वो बात अलग है कि उनकी मांग को अभी पूरा नहीं किया गया। तो दूसरी तरफ महाराष्ट्र की तस्वीर भी छिपी नहीं है। महाराष्ट्र में देखा जा रहा है कि अभी हाल ही में एक बड़ा बयान शंकराचार्य जी की तरफ से आता है, जिसमें उन्होंने सीधे तौर पर उद्धव ठाकरे को अगला मुख्यमंत्री बनने की बात तो कही, तो दूसरी तरफ यह भी कहा जा रहा है कि उद्धव ठाकरे के साथ जो हुआ वो गलत हुआ, क्योंकि एकनाथ शिंदे अचानक विधायकों को लेकर चले गए और उद्धव की सरकार गिर गई। चलिए वापस दिल्ली की तरफ आ जाते हैं, बात कर लेते हैं संसद भवन की। जी हां, नई संसद भवन चकाचक एकदम बन चुकी है। पुरानी संसद भवन की बात करें तो उस तरीके से जो बातें या जिस तरीके से वहां पर मंच, जिस तरीके से तमाम जो सांसद अपनी अपनी प्रतिक्रिया देते थे, चर्चा होती थी, वही चर्चा नई संसद भवन में हो तो रही है, लेकिन क्या नई संसद भवन की जिस तरीके की स्थितियां हम देख रहे हैं, वही विपक्षी पार्टी के सांसदों का बयान कि उनके माइक को ऑफ कर दिया जाता है, उन्हें बोलने नहीं दिया जाता है, तो क्या जो तस्वीरें पुराने संसद भवन में देखने को मिल रही थी वही नई संसद भवन में है। लेकिन सबसे चौंकाने वाली बात किसान आंदोलन की, किसान आंदोलन की क्या अगर हम बात करें चिंगारी लगा दी गई है या इसको आग, इसमें आगे जो स्थितियां बन रही हैं उसको सीधे तौर पर देखा जाए तो क्या कोशिशें राहुल गांधी की तरफ तो है और क्या मतलब बनता है संसद में किसानों को बुलाने का, क्योंकि अगर हम बात करें जनता की आवाज हो या किसानों की आवाज, उसको उठाने के लिए संसद में उनके अपने सांसद मौजूद रहते हैं, जनता जिस तरीके से उन्हें चुनकर भेजती है, लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरीके से देखा जा रहा है कि क्या आने वाले वक्त में, आने वाले समय के अंदर क्या राहुल गांधी एक बार फिर से राकेश टिकैत के साथ दिखते नजर आएंगे, क्योंकि तमाम अगर विपक्षी पार्टी के नेताओं की बात कर लें तो उन्होंने कहीं ना कहीं जिस तरीके से बड़ा समर्थन राकेश टिकैत को दिया था, किसान आंदोलन को दिया था और उसका बड़ा फर्क देखने को मिला भी है। जी हाँ, लोकसभा के जो चुनाव हुए उन चुनावों में देखा जाए तो जिस तरीके की स्थितियां बीजेपी की रही हैं, हरियाणा भी दूर नहीं रहा। हरियाणा में भी बीजेपी को जो उम्मीद थी वो उम्मीद पूरी नहीं हो पाई। राजस्थान में भी यही देखने को मिला और उत्तर प्रदेश तो यूं ही समझ लीजिए कि योगी आदित्यनाथ अगर नहीं होते मुख्यमंत्री तो शायद तमाम सीटें हाथ से निकल गई होती। तो क्या आने वाले समय में एक बड़ी तैयारियां की जाने वाली हैं विपक्षी पार्टियों की और अगर ये पार्टियों की जो तैयारियां हैं वो राकेश टिकैत के साथ होती है तो क्या दिल्ली में किसान आंदोलन की गूंज एक बार फिर देखने को मिलेगी? और क्या आने वाले वक्त में फिर से सत्ता डगमगाती नजर आएगी? और क्या ऐसा तो नहीं कि किसान आंदोलन एक बड़ी वजह बनेगा मोदी सरकार के गिरने की? आप लोगों को क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों को पाने के लिए हमारे साथ बने रहिए।